नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डीकम्पोज किस तरह से बनाया जाता है और किस तरह से इसका यूज करके हमारे जो भी खेत है या दोस्तों हमारा गार्डन है, उसमें जो plant है वो हरे भरे और फल और फूलों से पूरी तरह से भर जाए। ये जो डीकम्पोस्ट है, इसे बनाने की जो विधि है ये बहुत ही आसान है। अगर आप फ्लैट में रह रहे हैं या फिर चाल में रह रहे हैं और आपके पास जगह नहीं है तो आप रूम में भी इसे बना सकते हैं, क्योंकि इसका कोई भी स्मेल नहीं आता है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें हमें इसमें यूज करना है। सबसे पहले तो हमें पानी ले लेना है। अगर आप पाँच लीटर में बना रहे हैं तो पाँच लीटर, अगर दस लीटर में बना रहे हैं तो दस लीटर हमें पानी की आवश्यकता होगी। इसके बाद आप देख रहे हैं ये है गुड़। दोस्तों जो भी हम खेती का काम करते हैं उसमें जो गुड़ यूज होता है वो काला वाला ही गुड़ यूज करते हैं, पर मेरे पास अभी है नहीं, तो इसके लिए आप अगर आपके पास है तो आप इसका यूज कर सकते हैं, नहीं तो फिर दोस्तों जो किराना स्टोर से जो मिलता है, जो खाने के लिए हम यूज करते हैं, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और यह है बायो डिकम्पोज जो मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। अगर आपके आस पड़ोस में जहाँ खेती का सामान मिलता है, यानी सीड्स या फर्टिलाइज़र मिलते हैं, वहाँ पे आप एक बार चेक कर लीजिए। अगर ये मिल जाए तो ये बहुत सस्ता रहता है। यानी अगर ये बीस ग्राम का अगर डिब्बे आप लेते हैं तो ये पच्चीस से तीस रुपये में हमें मिल जाती है। पर ज़्यादा करके ये दोस्तों ऑफलाइन मिलती नहीं है, इसके लिए मैंने इसे ऑनलाइन ही परचेज़ किया था। इसकी प्राइस आप देख रहे हैं, प्राइस इसकी सिर्फ इक्कीस रुपीज़ है, यानी ट्वेंटी रुपीज़ है, ट्वेंटी वन रुपीज़ इसका प्राइस है। पर दोस्तों मुझे मिला नहीं, इसलिए मैंने इसे फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन मंगाया था। ऑनलाइन मुझे ये दोनों बोतल वन नाइन्टी फाइव में पड़ी थी। मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें हर डिब्बी में बीस ग्राम, तीस ग्राम या चालीस ग्राम तक ही इसमें दोस्तों बायो डिकम्पोज रहता है, आप देख सकते हैं। नहीं तो आप लोगों को लगेगा कि ये बोतल खाली है, पर ऐसा नहीं है, ये इतनी ही मात्रा में इसमें आता है, जो ब्राउन कलर में आप देख रहे हैं। और दोस्तों इसे एक बार आप परचेज़ कर लेते हैं तो लाइफ टाइम आप इसका यूज कर सकते हैं। वो कैसे यूज करते हैं उसकी पूरी डिटेल मैं आपको देता हूँ। देखिए मैं पाँच लीटर आपको बना के दिखाता हूँ। इसके लिए हमें पचास से सौ ग्राम तक हमें गुड़ लेना है। जिस मात्रा में हमें Decomposer बनाना है उसी मात्रा में हम लोग गुड़ का भी इस्तेमाल करेंगे। देखिए दोस्तों अगर आपको दस लीटर बनाना है तो कम से कम इसमें सौ से डेढ़ सौ ग्राम तक हम डालेंगे। अगर यही आपको पचास लीटर तक बनाना है तो फिर आप आधा के जी या फिर छः सौ ग्राम तक हमें इसमें यूज करना है। देखिए दोस्तों जो भी गुड़ हम यूज कर रहे हैं उसको हमें बारीक कर लेना है ताकि वो बहुत आसानी से पानी में पिघल जाए और जो भी हम गुड़ का लिक्विड बनाएंगे वो अच्छी तरह से बन जाए। और आप देख रहे हैं इसी तरह से हमें बायो डिकम्पोज एक से डेढ़ ग्राम हमें लेना है पाँच लीटर के लिए। और जिस तरह से आप उसकी मात्रा बढ़ाएंगे पानी की, उसी तरह से हम लोग इसकी भी मात्रा बढ़ा देंगे। ये मुझे लगता है दो ग्राम से ऊपर ही है, तो दोस्तों हम इसे ले लेते हैं और इसे अच्छी तरह से पानी में मिक्स कर लेते हैं।
ये बायो डिकम्पोज रहता है दोस्तों, ये गाय का जो गोबर रहता है इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में मित्र जीवाणु रहते हैं। उस मित्र जीवाणु का ही दोस्तों ये गोबर से अलग करके इसका bio Decomposer बनाया जाता है और इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में मित्र जीवाणु रहते हैं। पर ये मित्र जीवाणु दोस्तों डीएक्टिवेट रहते हैं, यानी एक्टिवेट नहीं रहते हैं। तो आपको जो मैं अभी विधि बता रहा हूँ उस विधि का हम यूज करके जो भी डीएक्टिवेट जो बैक्टीरिया है यानी मित्र जीवाणु है उसको एक्टिवेट कर देंगे। और इसके साथ साथ ही इसके जो दोस्तों मित्र जीवाणु है वो मल्टीप्लाई हो जाते हैं। अगर एक ग्राम या दो ग्राम हम इस पानी में डालते हैं, अगर इसमें एक लाख से कम मात्रा में अगर मित्र जीवाणु है तो इसकी संख्या बढ़कर ये करोड़ या सौ करोड़ तक बन जाती है। यानी इस विधि से हमारे दो फायदे होते हैं। एक तो जो डीएक्टिवेट बैक्टीरिया है वो एक्टिवेट हो जाती है और इसी के साथ साथ इसकी जो संख्या है वो भी मल्टीप्लाई हो जाती है। देखिए हमारे दोनों घोल अभी रेडी हो चुके हैं। अभी सबसे पहले तो हम लोग एक प्लास्टिक की बाल्टी ले लेंगे और जिस मात्रा में हमें बनाना है उसके हिसाब से हम बाल्टी में पानी ले लेंगे। ये लिक्विड डिकम्पोस्ट बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। कभी-कभी आप देखते हैं कि एक दो साल हो जाने के बाद जो हमारे गमले की मिट्टी है वो दोस्तों बंजर टाइप बन जाती है, यानी इसमें कोई भी हम खाद देते हैं वो खाद अच्छी तरह से काम नहीं कर पाती है और जो हमारे प्लांट की जो ग्रोथ होनी चाहिए वो उस तरह से ग्रोथ होती नहीं है। उस टाइम पे आप जब खाद देते हैं उसके बाद जब आपको लगता है कि ये खाद हमारे प्लांट को नहीं मिल रही है तो आप इसमें सौ से डेढ़ सौ एम एल तक हर गमले में हमें देना है। और जो रुकी हुई ग्रोथ है प्लांट की वो भी दोस्तों आपको दस बारह दिन में उसका रिजल्ट दिख जाएगा। और जो फर्टिलाइज़र हमने गमले में डाला था उसका भी न्यूट्रिशन पूरा उस प्लांट को मिलना चालू हो जाएगा। देखिए जो भी हम लोगों ने घोल बनाया था वो सब इसमें हम डाल रहे हैं। घोल हम लोगों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसे किसी भी ढक्कन के साथ या कोई भी बर्तन लेके इसे अच्छी तरह से ढक लेना है और हमें ऐसी जगह रखना है जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो, यानी जहाँ पे धूप ना आती हो, ऐसी जगह पे हमें रखना है। और ये कम से कम छः या सात दिन तक हमें ऐसे ही रखना है। और जो हमारे डीएक्टिवेट जो बैक्टीरिया है वो पाँच या छः दिन में ही एक्टिवेट हो जाएगी। अगर आप कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र बना रहे हैं, जैसे सरसों के खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र, गोबर के कंडों का लिक्विड का फर्टिलाइज़र, उसमें अगर आप पानी का यूज करते हैं तो पानी की जगह आप इस घोल का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी bio Decomposer का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे ये होता है कि दोस्तों इसमें पहले से ही एक्टिवेट बैक्टीरिया रहती है और उसकी जो क्रिया है, जो फर्टिलाइज़र की जो क्रिया है वो बहुत फास्ट हो जाती है और जो लिक्विड फर्टिलाइज़र की जो पावर है वो कई गुना तक बढ़ जाती है, क्योंकि इसमें दोस्तों बैक्टीरिया ऐड हो जाते हैं।
ये सात दिन हमारे पूरी तरह से कंप्लीट हो चुके हैं। मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से हमारा ये बायो डिकम्पोज रेडी हो चुका है। देखिए दोस्तों, इसमें हल्का सा पीला कलर भी आ चुका है। जो ऊपर वाली झाग की लेयर है वो भी आप देख सकते हैं। इसमें जो डीएक्टिवेट बैक्टीरिया थे वो पूरी तरह से एक्टिवेट हो चुके हैं। अगर आप इसे कोई भी आप खाद बना रहे हैं, जैसे किचन वेस्ट डिकम्पोज या गोबर के कंडे से जो भी हम फर्टिलाइज़र बना रहे हैं, उसमें अगर इसे डालते हैं तो इसकी जो क्रिया है वो बहुत फास्ट हो जाती है और जो खाद हम बनाते हैं उसकी पावर भी दस गुना तक बढ़ जाती है। और यही खाद अगर हम हमारे प्लांट में यूज करते हैं तो प्लांट तो हमारा हरा भरा होता ही है, पर फल और फूलों से भी पूरी तरह से भर जाता है। हम इसे गार्डन में, बालकनी में या फिर हमारे खेत में जो भी हम फूल लगाते हैं या फल लगाते हैं उसमें हम यूज कर सकते हैं। ये दोस्तों कोई एक प्लांट के लिए नहीं है, आपके बगिया में या फिर खेत में कोई भी प्लांट हो, फल के, फूलों के या सब्जी के, उसमें आप यूज कर सकते हैं। और इस डिकम्पोस्ट का मेन फ़ायदा तो यही है कि इसे हम घर में भी रख सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी स्मेल नहीं आता है। अगर आपके पास ड्रम है या फिर बॉटल है तो आप इसे बंद करके एक महीने बाद, दो महीने बाद या एक साल बाद भी यूज कर सकते हैं। अगर यूज करते करते अगर ये ख़त्म हो गया और आपके पास अगर आपने दस लीटर या बीस लीटर बनाया है और इसमें का एक या दो लीटर बच गया है, तो आप उसमें वापस पानी ऐड करके उसी मात्रा में गुड़ मिलाकर आप पाँच दिन के लिए या छः दिन के लिए ढक के रख दीजिए। आपका दोस्तों जो डिकम्पोज है वापस बनकर रेडी हो जाता है। इसमें वापस हम लोगों को Decomposer नहीं डालना पड़ता है। इसका ये मेन फ़ायदा है। यानी एक बार आप डिब्बी खरीद लेते हैं तो आप सालों साल उसका यूज कर सकते हैं। और ये डिकम्पोज ऐसा है कि जो बंजर ज़मीन में अगर हम दो तीन बार डालेंगे तो बंजर ज़मीन भी दोस्तों उपजाऊ बन जाती है और इसमें भी जो भी हमारे प्लांट है वो प्लांट अच्छी तरह से ग्रो होने लगते हैं। देखिए अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से हमें इसका हर गमले में यूज करना है। अगर आपका गमला दस या आठ इंच का है तो आप इसमें सौ एम एल तक डाल सकते हैं और इससे बड़ा है यानी बारह या सोलह इंच का तो कम से कम इसमें डेढ़ सौ एम एल तक हम Decomposer डाल सकते हैं और इसे पंद्रह या बीस दिन में एक बार हम इस्तेमाल कर सकते हैं। पर ये इस्तेमाल करने से पहले एक बात का ध्यान रखना कि हमारा जो गमला है इसमें कम से कम दो दिन पहले ही हमें कोई भी पानी नहीं देना है। यानी जो मिट्टी सूखी रहेगी तो बहुत फास्ट ये Decomposer हमारे जो प्लांट है उसको ऑब्जर्व कर लेगी। और इसका मेन फ़ायदा तो दोस्तों यही है कि जो हमारा प्लांट है वो प्लांट को भी दोस्तों न्यूट्रिशन मिलता है और जो हमारी मिट्टी है, जो गमले की मिट्टी, वो भी दोस्तों न्यूट्रिशन से पूरी तरह से भर जाती है।
देखो तो इस तरह से हमें हर गमले में इसे डालना है। आपके पास कोई भी प्लांट हो, फल के, फूलों के या फिर सब्जी के प्लांट हो, फिर वो गमले में लगाया है या फिर आपने डायरेक्ट ज़मीन में लगाया है, सभी तरह से इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो ज़्यादा मात्रा में इसको बना के घर पे रख सकते हैं और जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो आप हर गमले में पंद्रह पंद्रह या बीस दिन में आप इसे डाल सकते हैं। और ये प्लांट को दोस्तों बहुत ही हरा भरा और फूलों से पूरी तरह से भरा रखता है और जो हमारी मिट्टी है उसकी भी न्यूट्रिशन पूरी तरह से बना कर रखता है। देखिए दोस्तों, ये बहुत ही कम खर्चे में और बहुत ही आसानी से बनने वाला Decomposer है और अगर एक बार बना लेते हैं तो लाइफ टाइम आप इसका ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलो दोस्तों, अभी आपसे विदा लेने का समय आ चुका है। जो भी दोस्तों डिटेल थी वो पूरी डिटेल Decomposer की मैंने आपको बताने की कोशिश की है। फिर भी आपके कुछ सवाल मन में रह जाते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिख देना, ताकि मैं आपके कमेंट्स पढ़ के आपके जो भी सवाल है उसका जवाब दे सकूं। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।